नमस्कार दोस्तों चैनल पर एक बार फिर से आपसे लोगों का स्वागत है एक फरवरी 2024 से टीवी देखना महंगा होने वाला है किस प्रकार से महंगा होगा कौन कौन से चैनल महंगे हो रहे हैं किस वाय से टीवी देखना महंगा होगा पूरी अपडेट इस वीडियों बतान हैं दोस्तों एक फरवरी 2024 से टीवी देखना मंगा होने वाला है क्योंकि एक फरवरी से ट्राइंटियो 3.0 लागू हो जाएगा और ट्राइंटियो 3.0 लागू होने के बाद जितने भी चैनल्स हैं सभी ब्रोडकास्टर अपने चैनल्स का रेट बढ़ाने वाले हैं दोस्तों सोनी नेटवर्क की तरफ से भी जितने भी चैनल्स हैं सोनी नेटवर्क के उनके सभी रेट बढ़ा दिये गया है और इड़रीwn 224 से दर्सकों को नए रेट पर चैनल्स को देखना पढ़ेगा जो उनका 80 सुलक है वो बढ़ा के देना पढ़ेगा इसके साथ ही वाइकूम 18 नेटवर्क ने भी अपने जो चैनल्स का रेट है उसको बढ़ा दिया है एक फरवरी दोजार चोबिस से और एक फरवरी दोजार चोबिस से दर्सकों को अगर वाइकू में 10 नेट्वर्क के या कलेस्ट नेटवर्क के कोई भी चेनल देखना है तो नए रेट पर पैसा देना पड़ेगा इसके साथ ही अगर हम बात करें जी नेटवर्क ने भी एक फर्वरी 2024 से चैनल्स का रेट बढ़ा दिया है और नए रेट पर दरसकों से पैसा एक फर्वरी 2024 से लेना सुरू कर देगा इसके साथ ही अगर बात कें दोस्तों Star Network की तो Star Network ने अभी क्लियर नहीं किया है कि कितना रेट बढ़ाय गया है बाकि दोस्तों बहुत जल्द स्टार नेटोवर की तरब से भी ट्राइएंट्यो 3.0 लागू होने के बाद रेट को बढ़ाना ही पड़ेगा और एक फरवरी 2024 से नए रेट पर दरसकों को पैसा देना पड़ेगा यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ और आपको बताना चाहते हैं कि ट्राइएंट्यो 3.0 सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट डिटीएच पर लागू होता है तो प्राइवेट डिटीएच पर जितने भी चैनल्स हैं सिर्फ वही चैनल्स महंगे होंगे और जो प्राइवेट डिटीएच के दर्सक हैं उन्ही को पैसे ज़्यादा देने पड़ेंगे अगर हम बात करें डिटीएच के दर्सकों के लिए तो डिटीएच के दर्सकों के लिए हमेशा की तरह सभी चैनल्स बिल्कुल फ्री में ही देखने को मिलेंगे जितने भी चैनल्स डिटीएच के उपर लागू नहीं होता है इसलिए डिटीएच के दर्सकों को टीवी देखना महंगा नहीं होगा डिटीएच के दर्सकों को पहले की तरह ही सभी चैनल्स बिल्कुल फ्री में ही देखने को मिलेंगे जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू करिएगा मिलते हैं नेस्ट वीडियो में थैंक्स पर वाचिंग